हेलो स्टूडेंट्स, नहीं हमने आपका पीछे पढ़ लिया था वैक्सीनेशन। आपका वैक्सीनेशन क्या होता है, वैक्सीन कैसे बनाते हैं, कितने टाइप की वैक्सीन्स होती हैं, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी थी कि आपकी वैक्सीन्स आपका किस टाइप से हमारी बॉडी पे एक्ट करती है और हमें किस टाइप से प्रिवेंट करती है किसी एक डिजीज़ से या फिर किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के डिसऑर्डर से। वो सारी चीज़ें हमारी बॉडी में किस टाइप से आपका खुद का इम्यून सिस्टम ही जो प्रिंसिपल जो आपका वो मैंने आपको बता दिया था कि आपका जो खुद का इम्यून सिस्टम होता है वो खुद ही को आपका बचा सकता है अगर हम वैक्सीनेशन करें। और वैक्सीनेशन में आपका क्या होता है, वैक्सीन ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि आपकी जो वैक्सीन होती है वो क्या होता है, किसी टाइप का केमिकल कंपाउंड नहीं होता है, वो सिर्फ आपका क्या होता है, एक आपका सलाइन होता है और सलाइन के साथ होता है आपका आपका होल antigen हो सकता है, यानी कि आपका होल बैक्टीरिया हो सकता है, वायरस वायरस हो सकता है, या फिर आपका फंगस हो सकता है, या फिर आपका उसका कोई पार्ट हो सकता है, प्रोटीन पार्ट हो सकता है, या फिर आपका उसका कोई आपका सब यूनिट हो सकती है, कुछ भी हो सकता है आपका। वो उसके साथ क्या होता है, आपकी सलाइन के साथ होता है, यानी कि आपकी वैक्सीन में होता है, और वही हमारी बॉडी में जाकर हमें क्या करता है, इम्यून कर देता है, या फिर हमारी बॉडी में आपकी मेमोरी सेल्स की आपकी क्या बना देता है, मेमोरी सेल्स बना देता है आपकी बॉडी में, तो वो आपका वैक्सीनेशन आता है। अब देखिए आपका वैक्सीनेशन क्या होता है, कुछ हमारी जो नोन डिजीजेज है, जो हमारी नोन डिजीजेज जो हमारे इन्वायरमेंट में क्या होती हैं, जिसके वायरसेस हो सकते हैं, आपका बैक्टीरिया हो सकता है, तो उनके लिए हम क्या करते हैं, ऑलरेडी बचपन में हमें बहुत सारे टीके लग जाते हैं, ताकि अगर फ्यूचर में कभी हम उन वायरसेस के कॉन्टैक्ट्स में आते हैं या फिर कुछ उन टाइप उस टाइप के बैक्टीरियाज के कॉन्टैक्ट में आते हैं तो हमारी बॉडी खुद ही क्या हो जाए, उस टाइम हमारी बॉडी में वो अगर एंटर करते हैं तो हमारी बॉडी क्या करती थी, वो हमारी जो मेमोरी सेल्स होती हैं उनके रैपिड response देती है और हमें बिना बीमार किए ही हम वो हमारी बॉडी से क्या हो जाते हैं, या फिर हमारी बॉडी में थोड़ा बहुत अगर फीवर हल्का फुल्का हमें हल्का सा बीमार करेगी और वो डिजीज़ हमें क्या नहीं कर पाएगी, अफेक्ट नहीं कर पाएगी हम, क्योंकि हमारी बॉडी में ऑलरेडी क्या होती है, मेमोरी सेल्स बन जाती हैं ड्यू टू वैक्सीनेशन। तो आपका जो हमारे बचपन में हमें बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपके जो वैक्सीन वैक्सीन हमने हाँ हमें लगाई गई हैं, टीके लगाए गए हैं, या फिर आपका by oral disease oral drop दी गई है, जैसे पोलियो का देते हैं, तो वो सारी चीज़ें हमारी बॉडी में क्या करते हैं, आपका मेमोरी सेल्स बना देते हैं और हमें किसी टाइप का डिजीज़ नहीं होता है फ्यूचर में। तो देखिए सबसे पहले आपका क्या है इसमें, सबसे पहले हमें लगता है एक मंथ की जब छोटे जो बच्चा होता है एक मंथ, ये आपका जो टाइम दे रखा है ये बच्चों के बच्चों की एज they रखी है, जो एक मंथ का बच्चा होता है उसमें बीसीजी का इंजेक्शन लगा देते हैं फॉर द इम्यूनाइजेशन। देखिए बीसीजी का इंजेक्शन क्या करता है, आपका बॉडी का इम्यून सिस्टम क्या होता है, एक्टिवेट कर देता है। बीसीजी का इंजेक्शन मैंने आपको बताया था कि टीबी का क्या करते हैं, जब बीसीजी का इंजेक्शन लगाते हैं तो जब मेंटॉक्स टेस्ट लेते हैं तो वो भी क्या आ जाता है, फॉल्स आ जाता है, यानी कि इतना इम्यून हो जाती है बॉडी की IgM IgG different different type की antibodies आपकी बॉडी में क्या हो जाती है, सिक्रेट हो जाती है, बी प्लाज्मा सेल्स बननी स्टार्ट हो जाती हैं।
तो आपका ये बीसीजी का इंजेक्शन क्या होता है, बचपन में लगा दिया जाता है एक साल की एज में, ताकि क्या हो, बॉडी की जो जो बच्चे की बॉडी हो इम्यून आए, इम्यून इम्यून रहे, उसकी बॉडी में क्या हो, डिफरेंट डिफरेंट एंटीबॉडीज़ बन जाए। या फिर बच्चे जो मम्मी का, जो मदर का ये होता है, फर्स्ट मिल्क होता है, वो भी क्या होता है, काफ़ी इम्यून करता है बच्चे को, तो वो भी क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जो मैंने आपको बताया था पैसिव इम्यूनिटी के अंदर। पैसिव इम्यूनिटी के अंदर क्या होता है आपका मदर का जो मिल्क होता है, फर्स्ट मिल्क, वो आपका बहुत इम्यून करता है बच्चे को। उसके बाद तीसरे मंथ में आपका लगाते हैं ये आपका DPT first, oral polio vaccine first, और आपका फोर टू फिफ्थ मंथ में आपका डीपीटी सेकंड और ओरल पोलियो वैक्सीन आपका सेकंड। फिर five to six month DPT third and आपका oral polio vaccine third. Then डेढ़ साल में आपको क्या करते हैं, बूस्टर देते हैं। बूस्टर एज में क्या करते हैं आपका D DPT oral polio vaccine fourth. Then two year में आपका टाइफाइड वैक्सीन, फाइव ईयर में आपका tetanus toxoid, and then school entry typhoid vaccine, और आपका बारह से चौदह ईयर में टेटानस डिप्थीरिया, टेटानस टॉक्सोइड और रुबेला वैक्सीन। ये सारी वैक्सीन को क्या हो जाती है, टीके के थ्रू यानी वैक्सीनेशन के थ्रू हमारी बॉडी में डाल दिया जाता है। या तो ओरली डाली जाती है, मोस्टली जो आपका पोलियो होता है वो ओरली पिलाया जाता है बच्चों को, आपने देखा भी होगा दो बूंद पिलाते हैं, और वो दो बूंद, दोनों बूंद में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के antigen होते हैं, और वो दोनों antigen आपके किसके होते हैं, पोलियो के होते हैं। जैसे वो हमारी बॉडी में एंटर होगा वैसे हमारी बॉडी क्या करती है, इम्यून कर देती है हमारी बॉडी को, और मेमोरी सेल्स बन जाती हैं पोलियो antigen के लिए। तो अगर फ्यूचर में कभी हमारी बॉडी में पोलियो आता भी है तो हमें पता भी नहीं चलता कि हमारी बॉडी में पोलियो का आपका वायरस आया और आपकी बॉडी इम्यून हुई और आपकी बॉडी ने उसको क्या कर दिया, आपकी बॉडी से बाहर भगा दिया, और आपको पता भी नहीं चला। यानी कि आपको क्या है, बिल्कुल भी आपका खांसी जुकाम तक नहीं होगा। और आप या फिर जो पोलियो होता है वो क्या होता है, आपका पा, पाँव की डिजीज़ होती है, पता भी नहीं चलेगा बच्चों को क्या उनकी बॉडी में आया और वो वैक्सीन की वजह से वो क्या हो गया, आपका बाहर चला गया, क्योंकि मेमोरी सेल्स ऑलरेडी क्या हो जाती है, प्रिपेयर हो जाती है। अब देखिए आज पढ़ेंगे आपको थोड़ा antigen के बारे में, ठीक है, जो आपके बुक में दे रखा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपका कि बुक में जो दे रखा है वो ज़रूर पढ़ना चाहिए, क्योंकि आपका जो पेपर बनेगा इसी से बनेगा। तो कुछ चीज़ें हैं इसमें जो मैं आपको छोड़ना नहीं चाहता। बाकी मैंने antigen के बारे में आपको एक दिन आपका उसमें हेपेटाइटिस में बता दिया था, हेपेटाइटिस का आपका जो स्ट्रक्चर बताया था मैंने आपको, उसका वायरस का, उसमें बता दिया था कि आपके antigen क्या होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के antigens होते हैं। बॉडी में जितने भी पार्ट होते हैं उस बॉडी के जो वायरस के या फिर आपका किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के, बैक्टीरिया के, बैक्टीरिया का मोस्टली जो कैप्सूल होता है उसमें आपका बहुत बहुत ज़्यादा विरुलेंस होती है, तो वो भी उसका antigen होता है। या फिर बॉडी का कोई भी पार्ट, किसी भी माइक्रो बॉडी का कोई भी पार्ट वो antigen होता है।
या फिर कोई भी फॉरेन पार्टिकल आपकी बॉडी के लिए क्या होता है, antigen होता है। आपकी बॉडी कोई ना कोई response उसके लिए देती है। तो देखिए आपका antigen, a substance that can produce a specific immune response when it is introduced to the tissue or animal, tissue of an, an animal, and that can uh, react specifically uh, with the products of uh, the, that immune response, namely antibodies, is known as an antigen. The ability of an antigen to produce an, an immune response and uh, reacts with the products is known as antigenicity. देख लीजिए, इतना समझ लीजिए आपका कि होता क्या है आपका antigen. Antigen क्या होता है? Antigen आपके बाहर से, बॉडी से, बॉडी से, बॉडी में जो भी आपके बाहर के कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म जाता है तो जो उसकी बॉडी में कोई भी स्ट्रक्चर होता है, उसकी बॉडी का कोई भी पार्ट होता है, वो क्या होता है, अगर वो बॉडी के अंदर टूटता है तो उसकी बॉडी से जो भी आपके डिफरेंट डिफरेंट पार्टिकल्स निकलते हैं, या फिर होल बैक्टीरिया, आपका पूरा बैक्टीरिया, पूरा वायरस खुद क्या होता है, एक antigen होता है। अब देखिए antigen क्या करता है, हमारी बॉडी में जैसे जाता है वैसे क्या होता है, immune response देना स्टार्ट कर स्टार्ट कर देती है हमारी बॉडी। तो हमारी बॉडी में कोई भी ऐसा पार्टिकल चला जाए, कोई भी ऐसा पार्टिकल जो हमारी बॉडी में क्या करते हैं, हमारी बॉडी का जो immune response होता है, हमारी बॉडी में जो है आपकी antibodies प्रोडक्शन होता है, ये सारी चीज़ें हमारी बॉडी में बननी स्टार्ट हो जाए तो वो सब्सटेंस आपका antigen होता है। यानी कि कोई भी आपका जो आपका कोई भी सब्सटेंस जो आपकी बॉडी में आपका antibody प्रोडक्शन बना, एंटी antibody प्रोडक्शन बना स्टार्ट कर दे, या फिर आपका बी प्लाज्मा सेल्स बननी स्टार्ट हो जाए, या फेगोसाइटोसिस स्टार्ट हो जाए आपकी बॉडी में, वो आपका antigen है। उसके बाद देख लीजिए आपका पॉइंट, इसमें एक पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट क्या लिखा है, the ability of an antigen to produce an immune response and reacts with the products is known as antigenicity. अब देखिए इसमें क्या है आपका, इसमें क्या एबिलिटी है जो मैंने आपको बताया कि वो हमारी बॉडी में कोई भी आपका ऐसा सब्सटेंस जो हमारी बॉडी में क्या कर दे, आपके immune response को क्या कर दे, स्टार्ट कर दे और रिएक्ट करे उसके प्रोडक्ट्स के साथ। जैसे प्रोडक्ट कौन है हमारे immune सिस्टम के प्रोडक्ट कौन है, बी प्लाज्मा सेल्स, आपकी antibodies, ये antibodies के साथ क्या करते हैं, रिएक्ट करे, तो इसको क्या बोलते हैं, आपका एंटीजेनिसिटी भी बोलते हैं। यानी कि उसके उसके अंदर क्या है, करेक्टर है antigen की, वो आपकी बॉडी का immune response क्या कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं और रिएक्ट कर रहे हैं आपकी जो एंटी आपका immune response में जो भी आपका सिक्रीट हो रही है बॉडी से, आपका antibodies हो गई, आपकी बी प्लाज्मा सेल्स हो गई, टी आपकी लिम्फोसाइटिक सेल्स हो गई, वो सारी की सारी सेल्स उनसे क्या करता है, रिएक्ट करता है, तो वो आपकी एंटीजेनिसिटी हो गई। The ability of material to induce the immune response is referred as the immunogenicity and such material are known as immunogens. देखिए आपका इम्यूनोजेंस कौन होते हैं, देखिए इम्यूनोजेंस आपके वो होते हैं जो सिक्रेट होते हैं आपके बॉडी के थ्रू, जैसे आपका आईजीएम हो गया, आपके इम्यूनोग्लोबुलिन्स हो गए, डिफरेंट डिफरेंट आपकी इम्यूनोग्लोबुलिन्स होती है, आईजीएम, आईजीए, आईजीजी, आईजीए। ये आपको शायद मैंने आपका टीबी जब टीबी का आपका आया था ट्यूबरक्लोसिस का, उसमें आपका आईजीजी आईजीएम टेस्ट बताए थे। तो आपका ये आईजीजी आईजीएम आपका सारा मैं बताऊंगा आपको क्या क्या होता है इसमें, आपका जो Microbiology के अंदर आपका ये सारा आगे आएगा, तो ये चीज़ आपको इसमें पढ़ोगे। तो अगर आपको इसमें जब आप मैं आपका यहाँ पे पढ़ा के कंप्लीट कर दूँ तो एक बार पीछे जाके जरूर देखिएगा कि आपका वहाँ पे इनका क्या रोल था, आपको समझ में आ जाएगा वहाँ पे। तो इसमें देख लीजिए आपका इम्यूनोजेंस आपका क्या है, आ-, आपके इम्यूनोजेंस होते हैं वो जितने भी आपके immune response क्या होते हैं, immune response में जो भी सिक्रीट होते हैं वो सारे इम्यूनोजेंस होते हैं। Most of the immunogens are proteins, polysaccharides, but lipid, nucleic acid and synthetic polypeptides can also be immunogenic. देखिए आप इसमें क्या डिफरेंस है, थर्ड पॉइंट ध्यान से देखिए। Most of the immunogens are protein polysaccharides, protein और पॉलीसैकेराइड्स होते हैं immunogens, but lipid, nucleic acid and synthetic polypeptides can be, can also be immunogenic. Immunogenic मतलब जो आपका immune response start करवा दे, antigen की तरह आपका एक तरह काम करते हैं इम्यूनोजेनिक। तो आपके लिपिड और न्यूक्लिक एसिड्स ये जो होते हैं इम्यूनोजेनिक होते हैं, यानी कि इम्यून स्टार्ट करवाने के लिए काम आते हैं। लेकिन जो आपके immune response के इम्यूनोजेंस हैं, जैसे आपकी antibodies होती है, वो क्या होती है, मोस्टली पॉलीसैकेराइड्स होते हैं, आपके प्रोटीन्स होते हैं, लेकिन लिपिड और न्यूक्लिक एसिड्स नहीं होंगे। अब देख लीजिए आपका an antigenic determinant is that a portion of antigen molecule that determines the specificity of antigen antibody reaction, also called the epitope. It is called the, uh, epitope. देखिए आपका ये क्या है, आपका anti antigenic determinant is the is that portion of the antigen molecule that determines. देखिए इसमें क्या होता है आपका, जब मैं आपका antigen और antibody के बीच में आपका इंटरेक्शन बताऊंगा तो उसमें मैं बताऊंगा आपका, या फिर आपका जो एंटी antibodies का जो शेप बताऊंगा आपको, उसमें देखना आपकी दो पार्ट होते हैं। उन दो पार्ट में क्या होता है, एक स्पेसिफिक, स्पेसिफिक पार्ट होता है ऊपर की तरफ, और वो एक स्पेसिफिक antigen के साथ अटैच होता है। तो वो जो आपका ये रिएक्शन होती है उनके बीच में, या फिर एफिनिटी एबिलिटी होती है उनके बीच में, अट्रैक्शंस होते हैं, वो सारी उस वो जो आपका फिनोमेना होता है उसको एपिटॉप, वो एपिटॉप कहते हैं। तो ये एपिटॉप याद रखिएगा। अभी फिलहाल आप ऐसे ही याद रख लीजिए, बाद में मैं आपको रिमेंबर करवा दूंगा जब मैं आपको उनके बीच का रिएक्शन बताऊंगा, या फिर आपके उनके बीच का रिले-, रिलेशन बताऊंगा कि आपका antigen और antibody के बीच में क्या रिलेशन होते हैं, और उन्हीं रिलेशन के थ्रू आपकी सारी की सारी जो Microbiology बनी है उन्हीं रिलेशन के बेस पे बनी है। अब देखिए biological classification of antigens. Antigens आपके मोस्टली आपके दो, दो टाइप के होते हैं। एक होता है आपका T T cell independent antigen और आपका दूसरा होता है टी सेल डिपेंडेंट antigen. तो देखिए मोस्टली जो आपकी बी लिम्फोसाइट होती है वो क्या करती है, मोस्ट ऑफ antibodies का आपका क्या करती है, सिक्रीशन करती है। और आपका जो आपका कोई भी antigen बाहर से आता है वो क्या करता है, बी सेल के साथ ज़्यादातर इंटरेक्ट करता है, और बी सेल से इंटरेक्ट करके क्या हो जाती है, बी सेल उसके लिए क्या बना देती है, antibodies या डिफरेंट डिफरेंट आपकी जो immune response देती थी।
उसको बिना टी सेल को इन्फॉर्म इन्फॉर्म किए हुए। तो सबसे पहले जो आपका टी इंडिपेंडेंट है, यानी कि उसका टी से कोई रिलेशनशिप नहीं है, ऐसे antigen जिनका टी सेल से कोई रिलेशनशिप नहीं है, उनका जो टी सेल टी सेल्स के बिना ही वो क्या कर देती है, रिस्पॉन्स दे, immune response दे देती है बॉडी उनके लिए, या फिर आपका immune response वो जनरेट कर देते हैं उनको आपका वो वो antigen होते हैं आपके टी सेल इंडिपेंडेंट antigen, यानी कि टी सेल का उसमें किसी टाइप का रोल नहीं है। देख लीजिए आपका it can stimulate antibody formation by B lymphocyte cells without involving T T lymphocytes. Independent यानी कि स्वतंत्र, उनसे आपका किसी भी टाइप का लेना देना नहीं है। ऐसे antigen जो क्या करते हैं direct B cell B lymphocyte से आपका क्या करे immune response को जनरेट करवा दे। अब देखिए T lymphocyte T T cell dependent antigen, इसमें क्या आपका, इसमें वो T cells को भी और B cells को दोनों को क्या करेंगे आपका, दोनों में उनके लिए आपका दोनों को आपका काम करना पड़ेगा, बी बी आपका B cells को भी और T lympho T lymphocyte lymphocytic cells को भी, दोनों को आपको क्या करना वहाँ पे काम करना पड़ेगा और तब जाके आपका immune response जनरेट होगा। यानी कि वो दोनों बी और टी दोनों सेल्स को क्या करेंगे, पेनिट्रेट करेंगे या फिर आपका उनसे क्या करेंगे, रिएक्शन करेंगे और तब जाके आपकी बॉडी का immune response स्टार्ट होगा। तो इसको आपको क्या होता है, टीडी antigen भी कहते हैं ये, यानी कि आपका बिना T cells के क्या नहीं कर सकते, क्या क्या नहीं कर पाएंगे, आपका immune response जनरेट नहीं कर पाएगा। Need T cell T cell involvement to evoke an immune response, structurally more complex like blood blood cells, serum protein and wide range of hapten complex. अब हैप्टन कॉम्प्लेक्स क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आगे बताता हूँ आपको। तो I hope इतना समझ में आ गया होगा कि antigen कितने टाइप के होते हैं और इनको किस बेसिस पे हमने क्या किया, क्लासीफाई किए गए। अब आ जाते हैं आगे साइज ऑफ antigen. देखिए साइज ऑफ antigen के बेस पे आपके दो टाइप के antigen होते हैं। आपका एक होता है कंप्लीट antigen, दूसरा होता है आपका पार्शियल antigen. कंप्लीट antigen होते हैं जो आपके पूरे antigen होते हैं, यानी कि वो उनको क्या होता है, वो जब जैसे हमारी बॉडी में आएंगे वैसे हमारी बॉडी में क्या कर देंगे, आपका immune response स्टार्ट कर देंगे। हमारी बॉडी का जो immune response है वो एकदम से क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद देख लीजिए आपका पार्शियल antigen. पार्शियल antigen क्या होते हैं, these are the most, देखिए पार्शियल antigen से आप इस टाइप से समझ सकते हैं कि ये क्या है, आपका एक बैक्टीरिया है और उसका बॉडी का कोई छोटा सा पार्ट है, वो क्या कर रहा है, बॉडी में कोशिश कर रहा है कि क्या करना है, immune response को बढ़ाने की या फिर immune response को जनरेट करने की। तो कंप्लीट antigen जो होते हैं वो क्या कर देते हैं, आपका स्टार्ट कर देते हैं आराम से, आपका जो ये होता है एंड आपका immune response होता है वो एकदम से जनरेट कर देते हैं। लेकिन जो पार्शियल antigen होते हैं वो एकदम से क्या नहीं कर पाते हैं, आपका इम्यून immune response जनरेट नहीं कर पाते हैं। इसके भी दो टाइप्स होते हैं आपके। तो पहले आप कंप्लीट antigen देख लीजिए। It is it is it is able to induce antibody formation and produce a specific and Observable reaction with the antibody, example protein and polysaccharides. Partial में देख लीजिए, it it is also known as hapten. देखिए आपका पार्शियल antigen को हैप्टन antigen भी कहते हैं, मैं आपको बताना भूल गया था। तो आपका पार्शियल antigen जो होता है उसको हैप्टन antigen भी कहते हैं। तो बहुत बार आपसे क्वेश्चन आ सकता है कि हैप्टन antigen क्या होता है, तो आपको याद रखना है हैप्टन antigen वो होते हैं जो क्या करते हैं, कभी कभी आपका immune response दे पाते हैं, कभी कभी immune response नहीं दे पाते हैं। तो उसमें भी आप दो टाइप्स हैं आपकी, हैप्टन का आपका कॉम्प्लेक्स टाइप होता है और एक सिंपल टाइप होता है। तो देख लीजिए, it is also known as the hapten. Hapten haptens are substance which are unable to induce antibody production by themselves but are able to react specifically with antibodies. Example आपका lipid, nucleic acid and sulfonamide. तो देखिए ये क्या होते हैं, ये immune response को खुद जनरेट नहीं कर पाते, लेकिन जब आपकी antibodies सिक्रेट हो जाती हैं तो उनसे जरूर अटैच हो जाते हैं। यानी कि आपकी जो बॉडी, आपकी antibody जब जनरेट हो जाएंगी तो उनसे अटैच जरूर हो जाएंगे, यानी कि आपका रिएक्शन जरूर देंगे उनके साथ, लेकिन आपका उनको जनरेट नहीं करवा पाएंगे। ये आपके यहाँ क्या होते हैं, हैप्टन होते हैं। तो दो टाइप के आपके हैप्टन होते हैं, आपका कॉम्प्लेक्स हैप्टन होता है, सिंपल हैप्टन होता है। कॉम्प्लेक्स हैप्टन में देख लीजिए, they are higher molecular compounds, यानी कि वेट ही होते हैं काफ़ी, ठीक है, higher molecular compounds which can be precipitate with the specific antibodies. ये क्या कर देते हैं, देखिए प्रेसिपिटेट आपको समझ में नहीं आएगा अभी, मैं आगे आपको बताऊंगा जब मैं आपके रिएक्शन बताऊंगा। तो प्रेसिपिटेट क्या होता है, यानी कि अटैच हो जाता है आपका किसके antibodies के साथ। आपका कोई भी आपका हैप्टन, अगर हैप्टन antigen है तो antigen किसके साथ अटैच हो जाएगा, antibody के साथ। तो आपका ये स्पेसिफिक antibodies के साथ क्या अटैच होने की पावर रखते हैं, जैसे आपका cardio cardiolipin, polysaccharides and nucleic acids. उसके बाद देखिए सिंपल हैप्टन, सिंपल हैप्टन में they are low molecular weight compounds and are non precipitating with specific antibodies. ये आपका picric chloride and tartaric acids. Tartaric acid आपने देखा होगा, चींटी का एसिड होता है, और हमारी बॉडी में किसी टाइप का क्या नहीं करता है, जब हमारी बॉडी में टार्टरिक एसिड जाता है तो हमारी बॉडी में किसी टाइप का immune response नहीं आता है, और ना ही ये क्या होता है हमारी बॉडी में क्या होता है, ये ये जो antibodies प्रोडक्शन होता है उस टाइम पे। तो ये सारी चीज़ें आपका रिलेटेड है आपका किससे, antibody और आपका जो immune response है रिलेटेड है। तो आपका जो मोस्टली आपकी जो हैप्टन antigens होते हैं वो हमारी बॉडी में खुद ब खुद क्या होता है, उनके पास इतनी एबिलिटी नहीं होती हमारी बॉडी में T R B T R B lymphocytes के साथ अटैच होकर आपका क्या करते हैं immune response या antibody प्रोडक्शन दे दे। सिर्फ कंप्लीट antigen ही क्या कर पाता है अपना antigen antibodies प्रोडक्शन बढ़ा देता है बॉडी में, या फिर बना antibodies बनाना स्टार्ट कर देते हैं। पार्शियल antigens नहीं बनाते हैं आपका। तो इतना आए हो आपकी समझ में आया होगा कि डिफरेंट टाइप ऑफ antigens क्या होते हैं और आपका antigen का क्लासिफिकेशन क्या है और आपका साइज के बेसिस पे क्या क्या है। तो ये था आपका antigen. कल पढ़ेंगे आपका antibody, very very important part होगा आपका जो antibody का होगा। तो और उसके बाद हम पढ़ेंगे आपका antigen antibody रिएक्शंस। तो सबसे पहले आता है precipitation, then agglutination and different different type की जो आपकी रिएक्शंस आएंगी आपका उनके बीच का जो आपका जो आपका टेस्ट से रिलेटेड होंगे कि आप किस किसी अगर टेस्ट करना चाहते हो बॉडी में किसी भी डिजीज़ का, तो वो सारी आपका इंटरेक्शन के अंदर आएंगे।
तो आज इतना पढ़ लीजिएगा आपका आगे antigen क्या होते हैं आपके, मैंने आपको कम्प्लीटली बता दिया है। Okay, thank you.